Doctor Baba Saheb Ambedkar open university.
नमस्कार, मैं doctor Manish Dubey, assistant professor, school of education, doctor Baba Saheb Ambedkar open university में आप सबका हार्दिक स्वागत है। आज हम अध्ययन करेंगे B.Ed पेपर ES-236 e learning. E learning में यूनिट पंद्रह, ब्लॉक फोर यूनिट पंद्रह, mobile learning assessment challenge and future. Mobile learning क्या है पढ़ा था हमने पिछले लेक्चर में, उसका असेसमेंट कैसे उस मोबाइल लर्निंग <coughs> होता है तो उसका असेसमेंट कैसे होता है और कौन-कौन से चैलेंजेज आते हैं और उसके Future प्रोस्पेक्टिव उसके क्या यूज है उसके बारे में हम स्पेशली अध्ययन करेंगे। तो ये देखें, ये जो हमारा आउटलाइन है जो हम पढ़ेंगे, introduction, mobile learning assessment, mobile learning क्या है, उसके चैलेंज क्या है, Future प्रोस्पेक्टिव मोबाइल लर्निंग क्या है, guide to mobile learning, mobile learning को कैसे यूज करें, उसका गाइडेंस कैसे मिलेगा और लास्ट में समरी एंड एवोल्यूशन होगा। इसमें हम देखें तो हम हमारा जो लर्निंग ऑब्जेक्टिव है, after study this unit you will understand the mobile learning assessment, understand the challenge of mobile learning, understand the future of mobile learning क्या हो सकता है। उसके बाद हम अगर देखें तो इंट्रोडक्शन पार्ट में अगर हम जाएं तो हम कह सकते हैं कि मोबाइल लर्निंग मतलब एम लर्निंग। जैसे हम पिछले लेक्चर में हमने मोबाइल लर्निंग क्या होता है उसके बारे में पढ़ा, उसके कैरेक्टरिस्टिक क्या क्या है उसके बारे में पढ़ा। मोबाइल लर्निंग जो है एम, उसे एक तरह से हम एम लर्निंग कहते हैं। वो हमें प्रोवाइड करता है एनी टाइम, जो हम एजुकेशन लेना चाहते हो any time anywhere, beyond the, beyond the traditional boundary of edu जो क्लासरूम है उसके बियॉन्ड जाके वो हम मोबाइल लर्निंग के थ्रू हम अध्ययन कर सकते हैं। उसमें हमें क्या क्या बेनिफिट मिलता है कि वो फ्लेक्सिबल है, तो वो बोला कि वो फ्लेक्सिबल है, एक्सेसिबल है, एक्सेसिबिलिटी उसमें मोबाइल लर्निंग है made popular among the learner leading कर कि इस कारण जो है मोबाइल लर्निंग जो है, जो एजुकेशन है, जो पढ़ने वाले हैं, जो लर्नर हैं, जो टीचर हैं, उनके बीच क्या है एक पॉपुलर माध्यम बन गया है मोबाइल लर्निंग। अगर देखें, addressing this issue will be help educate educator and policy maker take advantage of the benefit of mobile learning and provide the learner with customized and cost effective education experience, uh, experiences.
तो इस तरह देखें तो मोबाइल लर्निंग हम आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं एजुकेशन में। इसका बेस्ट एग्जांपल जो हम कोविड नाइन्टीन में देख सकते हैं, देखे हैं कि कैसे जब सारे स्कूल कॉलेज बंद हो गए तो ऑनलाइन के थ्रू, मोबाइल के थ्रू, कंप्यूटर के थ्रू, टैब के थ्रू, लैपटॉप के थ्रू कैसे बच्चों से संपर्क किया गया और कैसे आसानी से उनको जो उनकी समस्या है, एजुकेशन से रिलेटेड समस्या, जो एजुकेशनल लेक्चर उनको प्रोवाइड किया गया। तो हम अगर देखें the impact of mobile learning on student, कैसे इम्पैक्ट करता है मोबाइल लर्निंग, तो इस फिगर के माध्यम से अगर समझने की कोशिश करें तो इसमें uh, तीन पोल दिया हुआ है, तीन बिंदु मेन फोकस किया गया है। पहला कह रहा है कि मोबाइल लर्निंग, उसके बारे में, मोबाइल लर्निंग के बारे में बता रहा है। दूसरा हम क्या देखना चाहते हैं, स्टूडेंट परफॉर्मेंस Assessment, क्योंकि हम यहाँ पे मोबाइल लर्निंग Assessment की बात करते हैं तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, जब स्टूडेंट परफॉर्मेंस देखना है तो उसके लिए हमें जो हम मोबाइल लर्निंग के थ्रू स्टूडेंट लर्नर बिहेवियर, जो स्टूडेंट लर्नर बिहेवियर है उसमें अगर हम चेंजेज लाएंगे किसके थ्रू, मोबाइल लर्निंग के थ्रू, तो हम मोबाइल लर्निंग जो स्टूडेंट का आ, हमारा परफॉर्मेंस है, जो Assessment हम कर सकते हैं स्टूडेंट का, वो आसानी से हम कर सकते हैं। उसके लिए क्या क्या है करें मोबाइल लर्निंग में, learning mobility, learning self efficiency, learning motivation. जो मोबाइल लर्निंग हम उसको प्रोवाइड करते करते हैं तो उसमें फीचर की बात कर रहे हैं कि लर्निंग मोबिलिटी, जो लर्निंग उसकी मोबिलिटी फ्लेक्सिबिलिटी है, वो आसानी से उसको कर सकता है, क्या कर सकता है, एक्सेस कर सकता है, कहीं भी एनीवेयर एनी टाइम एक्सेस कर सकता है। Learning self efficiency, mobile learning से क्या होगा कि वो सेल्फ एफिशिएंसी लर्निंग जो भी पढ़ रहा है वो सेल्फ उसको एनालाइज कर सकता है, एफिशिएंट है। लर्निंग मोटिवेशन उसको मिलेगा, फीडबैक और मिल सकता है उसको। तो उसके इन इसके थ्रू जो मोबाइल लर्निंग तीन बिंदु के थ्रू हो रहा है तो इसके थ्रू वो किसमें चेंजेस लाएंगे, स्टूडेंट बिहेवियर में। जब हम स्टूडेंट बिहेवियर की बात करें, स्टूडेंट बिहेवियर में, तो स्टूडेंट बिहेवियर में को वो अलग अलग पार्ट में डिवाइड किया है, उसमें हम देखें कौन कौन से बिहेवियर चेंज होगा उसका, तो उसका क्या पर्सनल पर्सनलाइज लर्निंग बिहेवियर, जो स्टूडेंट का पर्सनलाइज लर्निंग बिहेवियर वो चेंज होगा। दूसरा चेंज होगा सोशल लर्निंग बिहेवियर, उसका सामाजिक बिहेवियर कैसा है, वो मोबाइल के थ्रू कैसे पढ़ना है, तो समाज का क्या इंटरफेरेंस है, वो कैसे सोशल मीडिया के थ्रू सो जो भी अध्ययन करें उसका सोशल लर्निंग बिहेवियर कैसे चेंज हो रहा है, वो उस प्रोस्पेक्टिव से हम उसमें देखेंगे कि मोबाइल लर्निंग के थ्रू उसका सोशल लर्निंग बिहेवियर कैसे चेंज हो रहा है। उसके बाद हम बात करेंगे कोलैबोरेटिव लर्निंग बिहेवियर की, कि बच्चे के अंदर जो है कोलैबोरेटिव लर्निंग बिहेवियर डेवलप हो रहा है कि नहीं हो रहा है, कोलैबोरेट करके अध्ययन कर रहा है कि नहीं कर रहा है, कोलैबोरेटिव नेचर उसमें डेवलप हो, हो रहा है कि नहीं हो रहा है, क्योंकि ये सब सारी चीज़ें उसके जो स्टूडेंट परफॉर्मेंस है, स्टूडेंट जो एवोल्यूशन होगा, रिजल्ट आएगा, उस पर उसके जो बिहेवियर में चेंजेज आएंगे Assessment में उस जो परफॉर्मेंस, स्टूडेंट परफॉर्मेंस उस पर इफेक्ट पड़ेगा, प्रभावित करेगा वो। इसलिए ये जो मॉडल है, जो मॉडल आप देख रहे हो लर्निंग का मोबाइल लर्निंग से assessment का, मोबाइल लर्निंग assessment क्या है तो उसको समझने के लिए आसान है ये। जैसे देख सकते हैं कि मोबाइल लर्निंग, मोबाइल लर्निंग में learning mobility, learning self efficiency, learning motivation, उसके थ्रू हम पर्सनल लर्निंग बिहेवियर, स्टूडेंट का जो पर्सनल जो लर्निंग बिहेवियर है उसका खुद का बिहेवियर उस चेंज का चेंज कैसे होता है उसका एनालिसिस कर लेंगे। सोशल लर्निंग बिहेवियर्स होगा, कोलैबोरेटिव लर्निंग बिहेवियर, उसके बाद जब ये दोनों मिलेंगे, ये और मोबाइल लर्निंग बिहेवियर, ये दोनों, ये जो है इसको भी चेंज कर रहा है और इस पर भी इफेक्ट पड़ रहा है, क्योंकि मोबाइल लर्निंग से हम क्या देखना चाहते हैं, उसका परफॉर्मेंस देखना चाहते हैं assessment के थ्रू, और ये उसके बिहेवियर में जब चेंज आएगा, जो ये behaviour, personal behaviour, social behaviour, collaborative learning behaviour, इन तीनों चीज बिहेवियर जो है उसके इफेक्ट करेंगे स्टूडेंट परफॉर्मेंस पे। तो इसलिए कह रहा है कि जो आ, ये चीज़ें हैं, ये एक तरह देखें तो impact, mobile learning impact learner to on student learning, student learning पे कैसे इम्पैक्ट करता है, उसके assessment को कैसे प्रभावित करता है, ये एक प्रोसेस है। इस प्रोसेस के थ्रू हम अगर जाएंगे तो आसानी से हम मोबाइल लर्निंग assessment कर सकते हैं। जो भी लर्निंग मोबाइल के थ्रू है उसका assessment प्रभावित रूप से कैसे हो सकता है उसको हम आसानी से इस पर, इस फिगर के थ्रू हम समझ सकते हैं और आसानी से हम उसको कर सकते हैं। नेक्स्ट में देखें अगर कि मोबाइल लर्निंग assessment क्या है, जो अभी हमने फिगर में बात किया थोड़ा सा कि कैसे हम उसको मोबाइल लर्निंग assessment कैसे प्रोसेस होगा, कैसे हम उसके पर्सनल बिहेवियर में, सोशल बिहेवियर में, कोलैबोरेटिव बिहेवियर में कैसे चेंजेज लाएंगे और उसके assessment में स्टूडेंट के कैसे चेंजेज होगा। तो उसके बाद जब हम देखें तो मोबाइल लर्निंग assessment है क्या, ये समझने की कोशिश करें तो mobile learning assessment refer to process of evaluation, evaluating learning learners knowledge, skill, understanding of mobile device such as the smartphone, tablet या लैपटॉप। कह रहा है कि जो मोबाइल लर्निंग assessment है, मोबाइल लर्निंग जो assessment हमारा है वो रिफर करता है किसको, इवोल्यूशन में किसको, लर्नर इवोल्यूशन किसको, उसके नॉलेज को, स्किल को, उसके अंडरस्टैंडिंग को, यूजिंग जब वो मोबाइल यूज करता है, स्मार्ट मोबाइल या स्मार्टफोन या लैपटॉप जब यूज करता है तो उसकी अंडरस्टैंडिंग क्या है, उसका नॉलेज क्या है, उसकी स्किल कितनी है, उसको रिफर करता है, उसको एग्जामिन करता है mobile learning assessment. At it all education uh, learners process identify the area from uh, improvement and provide the feedback for real time and real time या एसिंक्रोनाइज। तो इस तरह से वो आसानी से assessment कर सकता है। उसके बाद उसमें हम और कैसे assessment कर सकते हैं, तो उसमें बहुत सारे प्रोसेस हैं। पहला जो बोला है क्विज एंड टेस्ट, जब बहुत सारे ऐप्स आ गए हैं, बहुत सारे गेम क्या आएँगे, तो उससे हम क्या करेंगे बच्चों को क्विज और टेस्ट के माध्यम से उसका असेसमेंट कर सकते हैं। एप्लीकेशन, मोबाइल एप्लीकेशन है, वेब बेस्ड प्लेटफॉर्म है, they can include the multi multiple choice question, true and false statement, short true and false statement, correct the statement, fill filling the blank. तो बहुत सारे अलग अलग तरीके से जो क्विज हैं और टेस्ट हैं, इसके माध्यम से हम असेसमेंट कर सकते हैं उसका। दूसरा कर रहा है कि सर्वे एंड पोल के माध्यम से mobile learning, gathering the feed feedback from learner through the survey या पोल के थ्रू, हम वोटिंग के थ्रू, सर्वे के थ्रू हम अंडरस्टैंड उसके एक्सपीरियंस को, उसके नॉलेज को, उसके परफॉर्मेंस को, उसके चैलेंजेस को कौन कौन से आ रहे हैं उसको हम एनालिसिस कर सकते हैं, असेसमेंट कर सकते हैं उसका। Assessment एंड प्रोजेक्ट, हम प्रोजेक्ट के थ्रू, असाइनमेंट के थ्रू हम जो भी पढ़ा रहे हैं उसके असाइनमेंट, उससे रिलेटेड प्रोजेक्ट है उसके से उसको दे के हम क्या कर सकते हैं, उसका लर्निंग Assessment कर सकते हैं। Learner can complete assignment and project using mobile device such as the creating personalized video, writing uh, essay and submitting the electronic and assessment uh, assignment वो मेल के थ्रू और मोबाइल के थ्रू कैसे Assessment को सबमिट कर रहा है। तो इसके थ्रू भी हम क्या कहें, ये सब क्या है कि हमारे Assessment के प्रोसेस हम कैसे उसको आसानी से Assessment कर सकते हैं। उसमें उसके बाद करें सिमुलेशन एंड गेम, गेम के थ्रू, गेमिफिकेशन के थ्रू, सिमुलेशन सिमुलेशन के थ्रू, फिर पीयर Assessment भी करा सकते हैं उसमें हम। Device facilitate the peer assessment where the learner review and provide the feedback, जिसमें क्या करता है लर्नर खुद एक दूसरे लर्नर का रिव्यू देता है और फीडबैक प्रोवाइड करता है, जिससे हमें जो उसका काम है, जो उसका कोलेबरेटिव लर्निंग के के थ्रू जो Assessment हम स्टूडेंट का करना चाहते हैं लर्निंग बिहेवियर, उसमें हम उसको आसानी से कर सकते हैं। उसके बाद performance and tracking, adopting assessment assessment, तो ये सब मेथड से हम आसानी से कर सकते हैं। अगर फिगर के थ्रू हम समझने की कोशिश करें तो इसमें क्या रहा कि जो डिवाइस है उसमें फिगर को कई तरीके से एक आ, उसको गोलाकार में उसको कई तरह के भाग में डिवाइड किया गया है। जैसे हम देखें इसमें कह रहा है कि एक्सप्लोरेटरी, तो एटीट्यूड, पॉलिसी, Assessment, फीडबैक, ये अलग से कैसे प्रभावित करता है। उसके बाद ओनरशिप, ओनरशिप कौन, जो डिवाइस जिसकी है, डिवाइस है, कंट्रोल किसके हाथ में, टाइम है, मोटिवेशन है, लर्नर है, स्पेस है, ये सब सारी चीज़ें उसमें भी अलग अलग पार्ट से डिवाइड किया है। जैसे पहला करेगा पेडागोजी, पेडागोगी है, दूसरा इन आईसीटी इंफ्रास्ट्रक्चर है, तीसरा कम्युनिके कम्युनिकेशन डायलॉग्स हैं, कंटेंट हैं। तो इस तरह से इन चीज़ों को कैसे वो मोबाइल के थ्रू कैसे पाएगा, कैसे अध्ययन करेगा। तो कंटेंट में क्या है, करिकुलम एंड फीडबैक।
दो चीज़ें, जो भी करिकुलम हो, जो उसको रीडिंग मटेरियल दिया जा रहा है वो हो गया। दूसरा पेडागोजी किस हिसाब से उसको हम पढ़ाएंगे, पार्टिसिपेशन, पार्टिसिपेशन के थ्रू पढ़ाएंगे, पर्सनलाइजेशन पढ़ाएंगे, फ्लेक्सिबिलिटी चॉइस एंड उसके थ्रू हम पढ़ाएंगे, कौन feedback culture, feedback culture change, किस मतलब कैसे हम कोलेबरेट करेंगे उसमें वो चीज़ कर रहा है। उसका इंफ्रास्ट्रक्चर क्या हुआ, digital education, pedagogical requirement, technical support, technological requirement, जो भी चीज़ें हैं वो चीज़ें सब आ जाएंगे क्या आईसीटी इंफ्रास्ट्रक्चर में। उसके बाद कम्युनिकेशन डिजिटल कम्युनिकेशन दो प्रकार से होगा, सिंक्रोनाइज एसिंक्रोनाइज। तो इन चीज़ों के माध्यम से हम ये जब इन सब चीज़ों को कोलैबोरेट करेंगे, एक में कंबाइन करेंगे, तो हम मोबाइल लर्निंग को आसानी से हम समझ सकते हैं। उसको कंटेंट करके उसको मेथोलॉजी के थ्रू उसको आईसीटी इंफ्रास्ट्रक्चर उसके पास हो तो, और डायलॉग कैसे हो, सिंक्रोनाइज हो, एसिंक्रोनाइज हो, तो इस हिसाब से हम उसको पढ़ाना चाहें तो आसानी से हम पढ़ाएंगे और उस चीज़ को क्या करेंगे, फीडबैक के थ्रू हम आसानी से इवेल्युएट कर सकते हैं कि कैसे मोबाइल लर्निंग Assessment हम डन कर सकते हैं। उसके बाद मोबाइल लर्निंग चैलेंजेस क्या क्या हैं इसमें अगर देखें, जो चैलेंजेस की बात करें कि Assessment में चैलेंजेस क्या है, मोबाइल लर्निंग Assessment में चैलेंजेस क्या क्या है, तो challenges in mobile learning Assessment अगर हम बात करें तो उसमें कह रहा है कि डिवाइस कंपेटिबिलिटी, एक ये भी एक चैलेंज है। जो भी डिवाइस है, जो भी है वो सपोर्टेबल है कि नहीं, वो कैपेबल है कि नहीं, उसकी कैपेसिटी कितनी, कैपेबिलिटी क्या है, ये भी एक चैलेंज है। क्योंकि ज़रूरी नहीं कि जो भी ऐप्स हैं, जो भी सॉफ्टवेयर हैं, वो सभी डिवाइसों में आ, वो कैपेबल हो, एक्सेप्टेबल हो। इसलिए कनेक्टिविटी इशू, दूसरा जो इशू है कनेक्टिविटी इशू है, नेटवर्क इशू हो सकता है, कनेक्शन का इशू हो सकता है, और इंटरनेट नहीं है, तो ये सारे चीज़ें हो जाए। सिक्योरिटी एंड इंटीग्रिटी, ये भी एक इशू है। तो इस तरह से देखें तो ये क्या है, हमारे चैलेंजेज हैं जि, जिसके थ्रू हम मोबाइल लर्निंग Assessment करने में हमें कठिनाई आती है, दिक्कतें आती हैं। Strategy to overcome Assessment challenges. उसके बाद और देखें तो हम utilize response design, design Assessment tool, कैसे हम कौन सी स्ट्रेटजी बनाएं जिससे हम क्या करें, जो हमारा चैलेंजेज है वो, वो कम हो सके, तो हम उसके लिए क्या कर सकते हैं, utilize the response, responsive design, जो हम डिजाइन बनाए, जो भी हम मेथड पढ़ाना चाहते हैं उसके लिए हम design the Assessment tool platform with response the layout of the adopt different screen size and, uh, types of, uh, apps हो गया। उसके बाद ऑफलाइन कैपेबिलिटी ऐसा हो जिससे ऑफलाइन कैपेबिलिटी भी डेवलप कर सकें, सिक्योरिटी में जो मेजर्स हैं उसको हम सॉल्व कर, कर सकें, इन सिंक्रोनाइज कर सकें। तो इस तरह से आसान होगा हमें उसको, उसके चैलेंजेस को कम करने, करने के लिए। दूसरा अगर हम देखें तो उसमें हम जैसे बात करेंगे future trend in mobile learning assessment, तो उसके Future ट्रेंड क्या क्या है उसकी अगर हम बात करें तो कह रहा है कि integration of AI data analysis. अब इंटीग्रेशन ऑफ एआई जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट है और डेटा एनालिसिस में उसको हम इंटीग्रेट करके उससे हम क्या करेंगे, जो हमारा जो भी हम सीखना चाहते हैं, जो भी हम सिखाना चाहते हैं स्टूडेंट को आसानी से हम सिखा सकते हैं। उसके लिए क्या है, artificial intelligence and data analysis personalize the assessment, analyze the learning pattern and provide the real time feedback learner and educator दोनों को प्रोवाइड करता है, एजुकेटर को भी लर्नर को फीडबैक, रियल टाइम फीडबैक प्रोवाइड करता है, जिससे क्या होता है कि पता चलता है कि हमारे जो लर्निंग स्टाइल है, जो सीखने का स्टाइल है, उसमें उसमें कहाँ पे त्रुटि रह गई, उसको हम सुधार सकते हैं, उसको हम फिर से उसको सुधार के फिर से हम उसको और अच्छे से उसको कर सकते हैं, पढ़ा सकते हैं। उसके बाद कह रहा है कि गेमिफिकेशन एंड इंटरेक्टिव Assessment, कि जो Assessment जो future prospective mobile learning assessment है उसमें गेम के थ्रू गेमिफिकेशन, इंटरेक्टिव Assessment दो दोनों चीज़ें, incorporate the game gamified element, जो भी हम सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं, मैथ पढ़ा रहे हैं, साइंस पढ़ा रहे हैं, वो उसको गेम बेस कर कर सकते हैं, वो आसान से गेमिफिकेशन के थ्रू हम आसानी से उनको समझा सकते हैं, उनका एनालिसिस उसमें हम ले सकते हैं। गेम में कितने हम हॉट मतलब उसको हम अगर लेवल के हिसाब से देखें तो सिंप्लीफाई टू हार्ड अगर हम करना चाहें तो कर सकते हैं उसमें, जिससे क्या होगा कि उसके हम बच्चे की जो जब एनालिसिस करेंगे तो बच्चे का जो ग्रोथ होगा, जो उसका आ, सीखने का जो जो टाइम होगा वो पता चलेगा, सीखने की कैपेसिटी पता चलेगी उसकी, और उसका कितना इंटेलिजेंट उसका डेवलप हो रहा है, कि सीखने कितना उसका बिहेवियर में चेंजेज आ रहे हैं, वो हमें आसानी से उससे हम कंसीडर कर सकते हैं। जैसे कह रहे हैं game gamified element, interactive assignment from format enhance the learning engagement motivation in mobile learning environment. Mobile learning environment में इसके थ्रू आसानी से हम कर सकते हैं। दूसरा करें कि seamless inter integration with the learner management system, LMS की बात कर रहा है कि जो लर्नर मैनेजमेंट सिस्टम है उसको हम और स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। Streamlining the integration of the mobile learning system assessment tool with existing LMS, जो लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम है उसके साथ कोलैबोरेट करके platform to facilitate seamless Administration, grading and tracking the assessment, जिससे हम आसानी से उसमें क्या कर सकते हैं, उसको ट्रैक कर सकते हैं, जो भी आ, हमारे Assessment के प्रोसेस हैं उसको ट्रैक कर सकते हैं, क्या प्रोसेस हुआ, कितना कितना आगे बढ़ा, कितना उसका ग्रोथ हुआ, सारी चीज़ें हम आसानी से उसमें एल एम एस कोलाबरेट करके आसानी से कर सकते हैं। एडवांटेज इन टीचिंग, टीचिंग में क्या क्या एडवांटेज आ सकता है, कह रहा है कि continue advantage in mobile technology include the augmented reality. जो भी हम एडवांसमेंट की बात करें तो एआई की बात हो रही है कि ए आई ए आई हम इसमें इंक्लूड करेंगे तो आर्गुमेंटेड रियलिटी हमारी जो बढ़ेगी, वर्चुअल रियलिटी हमारी बढ़ेगी, artificial intelligence will change the capacity capacity and interactive mobile learning experience, जिससे क्या होगा, virtual reality, augmented reality, AI के थ्रू, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू जो बच्चों की जो कैपेसिटी वो इनहेंस होगी, जो उसके एक्सपीरियंस हैं वो इंटीग्रेट करके मोबाइल लर्निंग के थ्रू इंटीग्रेट करके वो आगे बढ़ेंगे, वो इन्हेंस करेंगे, तो जिससे बच्चों की जो कैपेसिटी वो इंक्रीज होगी। तो ये सारे क्या हैं, उसके Future प्रोस्पेक्टिव से हम बात कर रहे हैं इसमें कि Future प्रोस्पेक्टिव में अगर हम इसको इंक्लूड करें तो ये बहुत सारे बेनिफिट मिलेंगे Assessment में। उसके बाद पर्सनलाइज लर्निंग, स्पेशली जो पर्सनलाइज लर्निंग क्यों होता है, क्योंकि जब किसी भी हर बच्चे के लिए की आवश्यकता अलग है, नीड अलग है, तो उसके अनुसार जब हम उसको अध्ययन देते हैं तो बच्चों को इसमें पर्सन इसके थ्रू हम क्या करते हैं, पर्सनलाइज इंडिविजुअल लर्निंग हम फोकस कर सकते हैं। उस बच्चे में क्या कमी है, स्पेशली उस बच्चे को फोकस करके हम उसके लिए स्पेशली प्रोग्राम बना सकते हैं, उसको मोटिवेट कर सकते हैं, जिससे वो पर्सनलाइज लर्निंग के थ्रू क्या कर प्लेटफॉर्म के थ्रू इंक्रीज करेगा, वो कौन सा, वो उसका लेवल इंक्रीज होगा, डेटा एनालिसिस होगा, एआई के through provide the personalize learning experience train to individual learner need to preference learning style, जिससे उसकी लर्निंग स्टाइल क्या होगी, बदलेगी। वो पर्सनलाइज उसके जो प्रॉब्लम है, जो ग्रुप में कोलैबोरेटिव देख पढ़ाने पढ़ने में उसको दिक्कतें हो रही हैं, तो उसके जो इशू वो नहीं होते। इसमें क्या होगा कि बहुत जो पर्सनलाइज लर्निंग है तो जो पर्सनल उसके एक्सपीरियंस, जो उसके कमी है, उसमें जो भी चीज़ें दिक्कतें हैं, उसमें कठिनाइयाँ हैं, वो धीरे धीरे वो दूर होगी, उसके बिहेवियर में चेंजेज आएंगे और वो चीज़ों को आसानी से वो सीख लेगा। इसलिए कर रहा है पर्सनलाइज लर्निंग। माइक्रो लर्निंग, इसके थ्रू माइक्रो लर्निंग भी कर सकता है। Short bite size learning module delivered delivered by the mobile device will continue the gain the uh, popularly allow the learner to access information quickly and con, uh, convenience fitting in their busy schedule. जो भी उसके जो उसके बिजी शेड्यूल है, जो उसके टाइम के अनुसार अगर छोटे-छोटे भाग में, माइक्रो भाग में उसको हम उन चीज़ों को मॉड्यूल बना के उसको प्र, जब प्रस्तुत करेंगे तो आसानी से उस चीज़ों को अपने टाइम के हिसाब से वो एक्सेस करेगा, उसको पढ़ेगा, उसको समझ में आएगा और उसके जो लर्निंग परफॉर्मेंस है उसको आगे बढ़ाएगा।
उसके बाद कह रहा है कि गाइड टू मोबाइल लर्निंग, तो गाइड की बात करें कि मोबाइल लर्निंग जो हम दे रहे हैं, असेसमेंट दे रहे हैं या मोबाइल लर्निंग की जो एजुकेशन दे रहे हैं उसको प्रॉपर वे में जाने के लिए गाइडेंस की ज़रूरत हो, तो कौन कौन सी चीज़ों को इंक्लूड कर सकते हैं जिससे हम प्रॉपर वे में पढ़ा सकें। उसके, उसके लिए कह रहा है कि डिफाइन द लर्निंग ऑब्जेक्टिव, तो पहले हमें क्या करना पड़ेगा, जो लर्निंग ऑब्जेक्टिव हमें उसे डिफाइन करना पड़ेगा। उसके बाद अंडरस्टैंडिंग द योर ऑडियंस, किसको हम पढ़ाना चाहते हैं उसको समझ में आया कि आ रहा है कि नहीं। Identify the characteristic of target audience including the uh, demographical learner, learner performance, technological preference and access the mobile device. Understanding will help the the mobile learner content delivery method. किस हिसाब से कौन सा किसको हम प्रोवाइड करना है, ऑडियंस कौन सा हमारा किस एरिया से है, कैसा है, उस पर क्या इशू है, तो उसको भी टारगेट करना पड़ेगा। पहले डिफाइन जो हमारा लर्निंग ऑब्जेक्टिव हमें डिफाइन करना पड़ेगा, जो भी हम पढ़ाना चाहते हैं, हमारा जो भी हम गेन करना चाहते हैं मोबाइल लर्निंग से वो क्या है, वो तो लर्निंग ऑब्जेक्टिव हमें पहले डिफाइन करना डिफाइन करना होगा। उसके बाद अंडरस्टैंड ऑडियंस, ऑडियंस कौन है, कौन पढ़ना चाहता है, वो एरिया हमें डिफाइन करनी होगी कि किसको हमें पढ़ाना है, कौन सा हमारा ऑडियंस है। उसके बाद चूज द राइट टेक्नोलॉजी, कह रहा है कि इन दोनों के करने के बाद हमें वो टेक्नोलॉजी कौन सी हम इस्तेमाल करेंगे जिससे आसानी से हम एक्सेस कर सकें, पहुंच सकें, तो इसलिए वो टेक्नोलॉजी हमें चूज करनी पड़ेगी। Select the mobile learning platform, tools, mobile learning platform use कर सकते हैं, टूल्स कर सकते हैं, और लर्नर ऑब्जेक्टिव, ऑडियंस नीड, जो भी ऑडियंस है जो उसकी ज़रूरत हो उसके अनुसार हम उसको चीज़ों को, टेक्नोलॉजी जो हमारे टूल्स हैं उसको हम, टेक्निक है उसको हम सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद डेवलप एंगेजिंग कंटेंट, जो भी कंटेंट है जो हमें पढ़ाना है, जो हमें उसकी नीड है उसके अनुसार हमें वो डेवलप करेंगे, करना पड़ेगा इंगेज करने के लिए कि create the engaging interact interactive learning content, optimize the mobile device, keep content visual and appeal. कह रहा है कि अगर मोबाइल डिवाइस हम पढ़ाने की बात कर रहा है हो रही है तो वो ऐसा कंटेंट हो जो भी उसका विजुअल हो, आसानी से ओपन हो सके, आसानी से वो रीड कर सके, जो भी एक्सेस कर सके उसको। तो इसलिए जो भी कंटेंट डेवलप कर रहे हैं वो इंगेजमेंट उसका ऐसा ना हो कि उसको खोलने में दिक्कत हो, डाउनलोड ना हो, काफ़ी ज़्यादा एमबी का हो, तो बहुत सारी चीज़ों को ध्यान में रख के उस हिसाब से हमें कंटेंट डेवलप करना पड़ेगा। फिर इंश्योरिंग द एक्सेसिबिलिटी, इंश्योर करने के जो भी एक्सेसिबिलिटी है वो, वो जो हमारे क्या कौन से हैं, जो हमारे ऑडियंस है उनको एक्सेस हो रहा है कि नहीं हो रहा है। Promote interactive and collaborate collaboration, उसके बाद मोबाइल में तो क्या क्या प्रमोट करेंगे इंटरेक्टिव एंड कोलैबोरेटिव लर्निंग के लिए कि learn activate learning through the interactive and interactive simulation, game, collaborative exercise तो इन सब के थ्रू इंटरेक्टिव बनाए जो भी हम पढ़ाना चाहते हैं मोबाइल लर्निंग, तो उससे क्या होगा कि बच्चा जुड़ा रहेगा, जो ऑडियंस हमारे हैं वो वो बधे रहेंगे, जिससे वो सीखने में उनको अलग-अलग तरीके से सीखने में इंटरेस्ट बढ़ेगा और वो सिमुलेशन से, गेम से, कोलैबोरेशन से वो आसानी से चीज़ों को वो कर सकते हैं। प्रोवाइड, उसके बाद क्या है, provide the feedback assessment, assessment उनको जो फीडबैक उनका जो भी आउटकम है वो उनको प्रोवाइड कर, provide time, time to time जो रियल टाइम फीडबैक हो सकता है, असेसमेंट के बाद फीडबैक दे उन्हें, जिससे क्या होगा वो उनका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो बढ़ेगा, जिससे बच्चे को सीखने में आसानी होगी। वो आज क्विज के माध्यम से, गेम के माध्यम से, जिसके भी माध्यम से लास्ट में उसको हम फीडबैक दें, रियल टाइम फीडबैक, जो अचीव कर चुका, गेम कंप्लीट कर चुका, जो भी पढ़ाना चाहते हैं गेम के थ्रू, तो उसको हम तुरंत वहाँ पे फीडबैक मिले, जिससे वो उसका मोटिवेशन उसको मिलेगा। तो जब मोटिवेशन मिलेगा तो आगे अगले स्टेप पर जाने के लिए वो उत्साहित होगा, जिस आसानी से सीख सकेगा। Support the continue, continuous learning, जो भी encourage life, life long learning, learning है, provide the access the mobile learning resource beyond the formal training program, create a responsibility to learner learning material, resource, tools, learner access any time anywhere, anywhere support और ऑनगोइंग। जो इस तरह से ऐसा हम लर्निंग मटेरियल बनाए, बनाए, रिसोर्स उनको दे, टूल बनाए, जिससे वो हमेशा एनी टाइम एनीवेयर कहीं भी वो एक्सेस कर सकें, जुड़े रहें, जिससे वो सीखने में उनको मदद मिलेगा। Offer flexible and convenience structure, जो भी हम पढ़ाना चाहते हैं, जो भी टाइम टेबल है या जो भी हिसाब से हम एग्जाम लेना चाहते हैं, जो भी फीडबैक देना चाहते हैं, वो फ्लेक्सिबल हो, वो स्टूडेंट के आधार पर हो, जैसे ओपन लर्निंग ओडियल सिस्टम में होता है। तो इस हिसाब से क्या होगा कि वो आसानी से वो फ्लेक्सिबल होगा जुड़ने में। इवैल्यूएट एंड इंटरेक्ट, उसको इवैल्यूएट करें, उसको बताएं, उन चीज़ों को समझाएं। तो इस तरह से वो देखें तो जो गाइडलाइन है, गाइड टू मोबाइल लर्निंग कैसे इस्तेमाल करेंगे, उस इन अगर बिंदुओं को हम ध्यान दें कि define learning objective, understand the audience, choose the right technology, develop the engage engagement engaging content, ensure accessibility, जो भी uh, उसको इंश्योर करें, promote the interactive and collaborative learning, उसके बाद provide the feedback and assessment, support continuous learning, offer flexibility and convenience, evaluate and इस हिसाब से अगर देखें इन मेथड को हम फॉलो करें तो आसानी से हम क्या कर सकते हैं, जो लर्निंग हमारा लर्निंग मोबाइल लर्निंग Assessment हो उसको हम फॉलो कर सकते हैं, उसको आसानी से असेसमेंट कर सकते हैं। रिजल्ट आउटपुट हमारा जो अच्छा होगा, मोबाइल लर्निंग को आसानी हम यूज कर सकते हैं एजुकेशन में, जिससे हमारा आउटपुट जो हम परफॉर्मेंस की बात करें स्टूडेंट परफॉर्मेंस की, वो हम उसके बिहेवियर में चेंज करके आसानी से हम गेन कर सकते हैं।
अगर हम इस हिसाब से हम देखें तो लास्ट में जो कंक्लूजन है उस पर हम अगर फोकस करें तो कह सकते हैं कि जो हमने पढ़ा mobile learning assessment offer numerous benefit including enhance the accessibility. बहुत सारे बेनिफिट है मोबाइल लर्निंग Assessment के, जिसमें कौन-कौन से हैं, जैसे एक्सेसिबिलिटी है, इंक्रीज the engagement increase करता है, real time feedback, personalize learning experience, formative assessment, opportunity to data drive insight, empowerment to learner and continuous improvement by the potential mobile learning technology in assessment uh, practice. Education can be create uh, dynamic and effective learner environment that meet the device need learner in the digital age. Correct, digital age में मोबाइल लर्निंग के थ्रू हम आसानी से एक्सेस, एक्सेसिबिलिटी कर सकते हैं, उसको इंक्रीज इंगेजमेंट उसका इंक्रीज करते हैं, रियल टाइम उसको फीडबैक दे सकते हैं, पर्सनलाइज लर्निंग पर फोकस कर सकते हैं, एक्सपीरियंस उसका जो भी एक्सपीरियंस है फॉर्मेटिव Assessment कर सकते हैं, कंटिन्यूअस Assessment उसका हम कर सकते हैं, अपॉर्चुनिटी जो भी उसको हम प्रदान कर सकते हैं, उसका डेटा ड्राइव जो इंसाइट कर सकते हैं, डेटा एनालिसिस कर सकते हैं। तो इस तरह से जो भी उसकी समस्या उसको हम आसानी से मोबाइल लर्निंग के थ्रू समझा सक उसको दूर कर सकते हैं। तो ये जो हमारा लेक्चर है उसका कंक्लूजन रहा। अब लास्ट में हम एवोल्यूशन की बात करें तो हम आसानी से जवाब इन प्रश्नों का दे सकते हैं कि what is mobile learning assessment, mobile learning assessment क्या है, explain the guide to mobile learning, जो गाइडलाइन है कैसे हम मोबाइल लर्निंग का इस्तेमाल करें Assessment में, कैसे हम पढ़ाने में मोबाइल लर्निंग का इस्तेमाल करें, उसके गाइड कौन-कौन से हैं, उसको हम आसानी से एक्सप्लेन कर सकते हैं। एक्सप्लेन the challenge, कौन-कौन से चैलेंजेज हैं, उसके Future प्रॉस्पेक्टिव के आगे क्या हम इस्तेमाल करके मोबाइल लर्निंग को और इंटरेक्टिव बना सकते हैं। तो उन सब चीज़ों को आसानी से हम जवाब दे सकते हैं। इसी के साथ नमस्कार।
स्वाध्यायः परमं तपः।